फिल्म पदमावती को लेकर एक तरफ जहां कई बॉलिवुट सितारे निर्देशक संजलीला भनसाली और एक ट्रेस दीपिका पदुकोन का साथ देते नजर आ रहे हैं वहीं एक्टर और पॉलिटीशन शत्रोगन सिनहा ने करणी सेना का साथ दिया है कुछ दिनों पहले ही शत्रोगन सिनहा ने देश के प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी, बॉलिवुट के महानायक अमिता बच्चन और एक्टर शाहरोख खान से ट्वीट करके पूछा कि वो लोग क्यों पदमावती के बारे में कोई टिपणी नहीं कर रहे हैं क्यों वो लोग फिल्म मेकर्स का साथ दे रहे हैं? शत्रोगन सिनहा के इस ट्वीट ने ही उन्हें करणी सेना के लिए महान बना दिया आपको बता दें कि करणी सेना ने शत्रोगन सिनहा को फिल्म पदमावती के खिलाफ आवाज उठाने के लिए समानत किया है फिल्म पदमावती को लेकर शत्रोगन सिनहा ने कहा था कि उन्होंने इस फिल्म के बारे में तभी बोला जब महान फिल्म मेकर संजलीला भनसाली ने इसके बारे में बात की उन्होंने कहा कि वो क्या बात करते हैं उन्हें पता है और वो सब के सम्मान का ख्याल रखना जानते हैं फिल्म के निर्देशक संजलीला भनसाली को उन्होंने कहा कि उन्हें राजपूतों के सम्मान का पूरा ख्याल रखना चाहिए था उन्होंने सेंसर सर्टिफिकेट मिलने से पहले मीडिया के लिए फिल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग रखने के खिलाव भी आवाज उठाई और संजलीला भनसाली पर अपना गुसा जताया उनके इसी विवार के चलते करनी सेना उनसे खुश हुई है और उन्हें समानत किया है आपको बता दें कि DNA की रिपोर्ट के मताबिक शाहरो खान और आमिर खान ने पर संली दीपिका पदुकों को फून कर फिल्म पदमावती के लिए उनका साथ देने की बात कही थी